Good morning all of you, welcome to Bhadra IAS Academy. आज हम जल्दी से एक बहुत इंपॉर्टेंट क्लास कर लेते हैं रिगार्डिंग the AQI. As अगर आप देख सकते हो बैकग्राउंड में तो आपको दिखाई दे रहा है AQI means airqualityindex, जो हमारे भारत में बहुत ही इंपॉर्टेंट एक इंडेक्स शुरू हुआ था 2015 में, और इसी की हेडिंग के साथ हम लोग इस टॉपिक को शुरू करते हैं। हेडिंग देख के आपको समझ में आ ही गया होगा, Delhi is suffocating. Every winter Delhi के बारे में हम सुनते ही हैं कि Delhi में क्या प्रॉब्लम होता है, राइट। सो पीछे जो आपको दिखाई दे रहा है AQI, that is basically the initiative by the BJP government after elected government from 2014. In 2015 they applicated, implemented the Swachh Bharat Abhiyan. तो उसी के अंतर्गत AQI index को मोर ट्रांसपेरेंट सिविलियंस के लिए किया गया था। उससे पहले नैम्प प्रोग्राम्स के थ्रू चलता था ये airquality को जज करना, देखना, और वो कांग्रेस सरकार के लिए होता था, लेकिन आम जनता के लिए वो बहुत ज़्यादा ट्रांसपेरेंट नहीं था। तो इसी टॉपिक को हम थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। आप लोगों ने न्यूज़ में कई बार इस बार सुना होगा, Delhi is quite suffocating, right? The quality of air is very very poor now in a severe condition. तो ये सीवियर हम क्यों बोलते हैं, किस परसेंटेज में हम काउंट करते हैं? आप कई बार सुनेंगे कि ये जो airquality है वो 395 पहुंच गई है, वो 400 पहुंच गया है, वो 295 है, 200 है। ये नंबरिंग क्या है, कहाँ से आती है, कैसे पता चलता है, राइट? और airqualityindex का बेसिक पैरामीटर है क्या, ठीक है। तो पहली बात इसको बहुत इजीली समझ लेते हैं। देखिए, Delhi is suffocating, we all know that that is because of smog, right? And, uh, smog is a combination of fog plus when you add more pollution to the fog, then it is called fog, smog, right? And Delhi का main problem ये है कि it is a landlocked union territory plus the NCR region. Now it is severely, tremendously industrialized regions. Faridabad कह लो, और नोएडा कह लो, या आप, अ, गुड़गांव कह लो, राइट? सो ये बहुत हैवी इंडस्ट्रियलाइज्ड रीजन्स है। और पर्टिकुलरली अगर मैं Delhi की बात करूँ तो Delhi का खुद का कोई क्लाइमेट है नहीं। ऊपर से उनके हिमालय हैं, साउथ से उसके पास, इनके पास अपने प्लेटूज हैं, राइट? और जहाँ वेस्ट और ईस्ट में उन्हें राजस्थान की हवाएं, पंजाब की हवाएं, हरियाणा की हवाएं और वेस्टर्न यूपी की हवाएं मिलती हैं। अब प्रॉब्लम यह है कि it is a kind of hub where all of these three, all states, surrounding states, they provide their own winds. जो भी एक्टिविटी पंजाब, हरियाणा और राजस्थान जैसे इलाकों में होती है, वो सारी, सारा स्मोक कहाँ आके ऐड होता है, मिलता है Delhi में आके मिलता है। दिक्कत यह है कि ज़्यादातर आज हम अपने ऑटोमोबाइल सेक्टर में बहुत ज़्यादा फोकस, फोकस्ड है। इनका प्रोडक्शन यहाँ इंडिया में है, मैन-, मैन्युफैक्चरिंग है, इनका प्रोडक्शन लाइन यहाँ पर है, बहुत सारी चीज़ें हमारे देश में चल रही हैं। अब ये सारा ऑटोमोबाइल सेक्टर जो रन कर रहा है प्लस इंडस्ट्रीज रन कर रही हैं, ये मोस्टली फॉसिल फ्यूल बर्निंग में कर रहे हैं, राइट। अब फॉसिल फ्यूल बर्निंग में रन करने की वजह से ज़्यादातर इनका बर्निंग बहुत तेज़ी से है, प्लस इससे जो निकलने वाला स्मोक है उससे भी उसके पोल्यूटेंट पार्टिकल्स बहुत ज़्यादा ऐड हो रहे हैं। प्लस एग्रीकल्चर एक और रीज़न है जिसमें हम लोग बहुत ज़्यादा फोकस नहीं करते, लेकिन एग्रीकल्चर एक बहुत बड़ा रीज़न है Delhi के स्मोक का। एग्रीकल्चर में खासकर हम लोग आज प्रैक्टिस कर रहे हैं अपने कैपिटल एग्रीकल्चर के लिए, वो है शिफ्टिंग फार्मिंग। और शिफ्टिंग कल्टीवेशन में हम बेसिकली क्या करते हैं, एक तरह से ये जूम कल्टीवेशन ही होता है। जूम कल्टीवेशन जो पहाड़ों में नॉर्थ ईस्ट इंडिया में मिलता है आपको, जहाँ पर हम जंगलों को काट कर, लैंड को खाली कर कर, वहाँ पे क्रॉप्स कल्टीवेट कर कर, उसके बाद हार्वेस्टिंग के बाद हम उसके बचे हुए रेजिड्यू को बर्न कर देते हैं, राइट। तो उसको, उसकी वजह से जो धुआँ निकलता है, कार्बन, अ, ये कार्बन जनरेट होता है, और इसकी वजह से जो ब्लैक कार्बन जनरेट होता है वो सारा का सारा आकर Delhi में, हमारे यहाँ Delhi के इलाके में जमा होता है। तो इस वजह से सीवियर टाइम, मतलब विंटर टाइम पे ये कंडीशंस और ज़्यादा सीवियर होती हैं। ऐसा नहीं है कि समर में नहीं होती, समर में भी बहुत सीवियर होती हैं, but there is a geographical phenomena जिसकी वजह से आप विंटर में ही ज़्यादा सीवियर देखते हैं, विन-, अ, समर में आप बहुत ज़्यादा सीवियर नहीं देखते। Airqualityindex थोड़ा बेटर हो जाता है Delhi का, ठीक है। तो इसी कहानी को हम लोग कंटिन्यू कर रहे हैं। Welcome to the Bhadra IAS Academy again, and, uh, we are going to talk about airqualityindex कि इंडिया में चलता कैसे है। देखिए, पहली बात तो airqualityindex 2015 में लॉन्च हुआ by Swachh Bharat, under the Swachh Bharat Abhiyan, और इसकी जो अथॉरिटी है वो है CPCB, under the proper protocol and act which is, uh, actually made for in, uh, air, water and air quality, ठीक है। So that act was <laughs> during 74 and, uh, 81, ठीक है, regarding the air, air and water pollution and prevention of pollution act, clear, control of pollution act. तो उसमें, उसके अंदर इस airqualityindex को बनाया गया और इसकी जो अथॉरिटी है वो सीपीसीबी है, सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड। ये हमें याद रखना है, क्लियर। इसके अलावा हम जो airquality होती है उसे हम 6 पैरामीटर्स में शो करते हैं, मतलब 6 कैटेगरी में रिप्रेजेंट करते हैं। जब आप वेबसाइट में जाओगे तो आपको ये 6 पैरामीटर पे ही दिखाया गया गया हो जनरली। आप पीछे में ग्राफ देख पा रहे होंगे, पाई चार्ट देख पा रहे होंगे। बट जो मेन चीज़ हमें यहाँ पर जाननी है, हमारे एस्पिरेंट्स को खासकर जाननी होती है, वो ये है कि airqualityindex में हम टोटल 8 कैटेगरी के पैरामीटर्स को सर्च करते हैं, देखते हैं कि उनकी क्वांटिटी कैसी है अपने आसपास के अराउंड एयर में, और उस एयर में वो लेवल्स कितने हैं जो डब्ल्यू एच ओ के रिकमेंडेशन के हिसाब से कैसे हैं। डब्ल्यू एच ओ के रिकमेंडेशन ये है कि थोड़े बहुत पॉल्यूशन तो हमेशा रहते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, जिसमें हम ब्रीथ भी करते हैं और उससे हम थोड़ा, उससे हमारी बॉडी कोप अप भी कर पाती है। उस तरह के लेवल से ऊपर जितना लेवल चला जाए वो हार्मफुल लेवल्स होते हैं। तो डब्ल्यू एच ओ के रिकमेंडेशन के हिसाब से ये पोल्यूशन लेवल्स आपके सराउंडिंग वाले एयर में कितने चले गए हैं उसके हिसाब से ये डिसाइड होता है कि आपकी airquality ओवरऑल कैसी है। क्लियर? अब जो आप सुनते हो कि, अ, 400, 500, जो मैंने अभी थोड़ी देर बाद पहले बात की थी, 300, 400, 500, राइट, airquality, ये सब क्या है? तो आप, आप पहले आप 8 कैटेगरी के पोल्यूटेंट्स को देख लीजिए। वो 8 कैटेगरी के पोल्यूटेंट्स ही Air Quality Index में देखे जाते हैं। अब वो 8 कैटेगरी के पोल्यूटेंट है आपके पास P M two point five, P M ten, ozone, carbon monoxide, sorry, carbon monoxide, sulphur dioxide, nitrogen dioxide, lead and ammonia. Okay, lead and ammonia, they are generally settled down with the land. So in air you mostly found the 6, this one, this 3 till nitrogen dioxide. Okay, आपको क्या रखना है ये याद रख लेना है। Air Quality Index में यही होते हैं। अभी आप खुद जाके इस वीडियो को देखते देखते अगर आपने गूगल में चेक करेंगे, फटाफट चेक कर लेना, वहां पर आपको दिखाई देगा कि Air Quality Index में ये सारे पैरामीटर्स दिए गए होंगे और खासकर पी एम टू पॉइंट फाइव के ऊपर फोकस्ड होगा। पी एम टू पॉइंट फाइव क्या होता है? Particulate matter two point five. Particulate matters क्या होते हैं? जिनकी जो ओवरऑल डायमीटर होती है वो 0.5 माइक्रोमीटर से 500 माइक्रोमीटर तक की हो, और खासकर वो वाले पार्टिकुलेट मैटर जिनका 0.5 से ज़ीरो टेन माइक्रोमीटर तक का साइज हो, वो परसिस्टेंट पार्टिकुलेट मैटर होते हैं। परसिस्टेंट बोले तो परसिस्टेंट मतलब है कि बहुत जिद्दी पार्टिकल जो जल्दी ही लैंड पर सेटल नहीं होते, ऐसे वाले पार्टिकल। और इनमें से भी कई ऐसे छोटे पार्टिकल हैं जो P M two point five, P M two point five मतलब जिनका माइक्रो साइज है micrometer, that is 2.5 micrometer, उससे नीचे के जितने भी पार्टिकल्स हैं they are more dangerous for the health of people and other animals than other particulate matters, right. So ज़्यादा फोकस्ड कौन है? पी एम टू पॉइंट फाइव। तो अब जब भी आप Delhi के न्यूज़पेपर में, द हिंदू में भी आर्टिकल छपा था कि the Delhi air quality is severe, four hundred, 400 पहुंच गया है, राइट, 500 पहुंच गया है। So that means they are talking about five P M two point five, alright, P M two point five particles. These are more, more dangerous materials, they causes more health issues than any other parts और any other parameters that we see as a pollutant, right. तो मैंने आपको एक छोटे से लिहाज में बता दिया कि पी एम टू पॉइंट फाइव क्या होता है। पार्टिकुलेट मैटर कोई भी हो सकता है, कोई भी, कोई भी कैसी भी चीज़, डस्ट हो, वाटर वेपर हो, कोई भी तरह का सॉलिड पार्टिकल हो, कोई भी पार्टिकल हो जिसका साइज 0.5 से 2.5 माइक्रोमीटर के अंदर हो वो है पार्टिकुलेट मैटर, और 0.5 से 500 माइक्रोमीटर के अंदर हो वो है पार्टिकुलेट मैटर। कौन परसिस्टेंट होते हैं वो भी मैंने आपको बताया, 10 माइक्रोमीटर तक के जो पार्टिकुलेट मैटर होते हैं वो परसिस्टेंट होते हैं, जिद्दी होते हैं, they don't settle down on land very fast. Clear? So ये भी समझ गए आप कि द हिंदू में या किसी भी न्यूज़ में या न्यूज़ चैनल्स में जब भी बताया जाता है कि सीवियर ये 300 है तो ये इसके बेस पे बात हो रही है। अब यहाँ पर देख लीजिए पैरामीटर क्या है। देखिए 0 से लेकर अगर 50 तक के P M two point five particles available है तो the air quality around you is good, okay. और अगर 50 से 100 पी एम पार्टिकल आपके पास आसपास है तो आपकी जो airquality आसपास की है वो मॉडरेट है, तो आपकी जो आसपास की airquality है वो अनहेल्दी हो चुकी है, अनहेल्दी है, सीवियर नहीं है। अब इसके अलावा 150 से 200 तक आ गई है तो वो बेसिकली पूरी तरह से सोसाइटी के लोगों के लिए। पहले वाली जो सोसाइटी, पहले वाली जो थी वो स्पेशल कंडीशंस ऑन सोसाइटीज थी, जैसे एल्डरली पीपल और बच्चे। 200 से 300 तक के अगर पीएम पार्टिकल्स चले गए so it is very unhealthy, and 300 से 500 तक चले गए तो आपकी जो आसपास की airquality है वो बहुत हजार्डस है। तो दिल्ली तो विंटर में ही ये ज़्यादा सीवियर क्यों होते हैं ये भी मैं आपको एक चीज़ बता दूं, वो होते हैं because of temperature inversion. Winter में टेम्परेचर इन्वर्जन हमारे लैंड में ओवर, इसका मतलब यह है कि ज़मीन के आसपास की हवाएं ठंडी, उसके ऊपर वाली हवाएं गर्म, और बाकी ट्रोपोस्फेयर में जैसा नेचर है वैसा चलता है। बट समर में क्या होता है, ज़मीन के आसपास की हवाएं गर्म, तो सारा पोल्यूशन गर्म एयर के साथ ऊपर चला जाता है। दैट इज़ वाई नीचे की airquality जो होती है वो बेटर रहती है, ठीक है। सो इन शॉर्ट मैंने टेम्परेचर इन्वर्जन बता दिया, अगले वीडियो में हम किसी वीडियो में उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। अब स्मोक जो होते हैं ना वो दो प्रकार के होते हैं। आम हम लोग जनरली दिल्ली में स्मोक हम विंटर में ही बोल रहे हैं, बट स्मोक जो होता है वो दो प्रकार का होता है। एक होता है जिसमें सल्फर की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है तो उसे हम सल्फ्यूरस स्मोक कहते हैं, as you can see in the slide. And एक में होती है नाइट्रोजन डाइऑक्साइड की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है, तो वो होते हैं फोटोकेमिकल स्मोक। इनको पहली बार सल्फ्यूरस स्मोक को पहली बार लंदन में देखा गया था और फोटोकेमिकल को पहली बार लॉस एंजलिस में देखा गया था, जो यूएसए का एक एरिया है, राइट। अब दोनों के बारे में एक छोटा छोटा समझ लेते हैं फटाक से कि हम क्या समझते हैं दोनों को लेकर। सल्फर स्मोक ज़्यादातर आपको विंटर्स में देखने को मिलेंगे, sorry sulphur smoke. Sulphur smoke को हम एक तरह से लंदन स्मोक भी कहते हैं, जैसा कि मैंने अभी बोला पहली बार इसे लंदन में देखा गया था, ठीक है। अब सल्फर स्मोक में क्या रहता है, ज़्यादातर सल्फर डाइऑक्साइड, सल्फर ऑक्साइड्स की मात्रा बहुत ज़्यादा ज़्यादा पाई जाती है। सल्फर ऑक्साइड्स की मात्रा ज़्यादा पाया जाने का मतलब ही ये है कि आप उस तरह के फॉसिल फ्यूल ज़्यादा बर्न कर रहे हैं जो, जिसमें सल्फर कंटेंट ज़्यादा होता है। तो एग्जाम्पल मैं दे चुका हूँ यहाँ पर, जैसे कोल बर्निंग।
हमारे इंडिया में पेट्रोलियम से भी ज़्यादा यूज़ किया जाता है कोल, क्योंकि इक्यावन प्रतिशत, प्रतिशत से भी ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी किससे पैदा की जाती है? कोल से पैदा की जाती है, जिसका मतलब है कि कोल की रिक्वायरमेंट हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा है। इसका मतलब उसको जलाना भी बहुत ज़्यादा है। अगर मैं लमसम एक गवर्नमेंट डेटा की बात करूं तो हमारे देश में one billion ton, one billion ton coal की रिक्वायरमेंट हर साल होती है, जिसमें हम, हम ऑलरेडी सप्लाई डेफिसिट में चलते हैं। हम सत्तर मिलियन टन की सप्लाई प्रोवाइड करवा पाते हैं because of various congestion, because of population density in surrounding area in Jharkhand and other places. ठीक है, तो सेवेंटी मिलियन टन तक का कोल हम ईजिली बर्न करते हैं एवरी ईयर, जिसका मतलब है बहुत सारा सल्फर हम रिलीज करते हैं। प्लस ये सल्फ्यूरस स्मोक उन्हीं इलाकों में ज़्यादा, बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा जहाँ पे कोल बर्निंग बहुत ज़्यादा है। वैसे तो आप पेट्रोलियम भी और अगर ऑटोमोबाइल सेक्टर भी चलाते हैं तो उसमें भी काफ़ी कोल, अ, सल्फर रिलीज होता है। आपके साइलेंसर काफ़ी sulphur oxide, nitrogen dioxide, oxides, ठीक है, तो सल्फर का कंटेंट वैसे इलाकों में ज़्यादा होता है। और ये एक ऐसा चीज़ है जो सबसे ज़्यादा हम लोग यूज़ कर रहे हैं इंडिया में, क्योंकि हम स्पेशली इससे पावर क्रिएट मिलेगा आपको ज़्यादातर बना हुआ विंटर डेज के टाइम पर आपको ज़्यादा फेस करने को मिलता है सल्फर स्मोक। तो दिल्ली में सल्फर स्मोक भी बहुत ज़्यादा होता है, विंटर में सल्फर स्मोक को आप ले सकते हैं। और दूसरा है photochemical smoke. Photochemical smoke generally आपको समर में देखने को मिलता है। इसमें नाइट्रोजन ऑक्साइड्स की मात्रा ज़्यादा होती है और ओजोन तरह की गैसेस ज़्यादा बनती है। देखिए, it is toxic to human being, but ozone अगर आपके स्ट्रेटोस्फीयर में है और ये आपके लिए यूवी रेज को फिल्टर कर रहा है, सो आपके लिए ये फ्रेंडली गैस है, is O three. So ozone gas हमारी सरफेस में भी बन जाती है because of extra other pollutants. अगर मान लीजिए कि नाइट्रोजन ऑक्साइड फैला हुआ है, डाइऑक्साइड फैला हुआ है आसपास आपके ज़मीन में, और धूप निकली हुई है, सनरेज है, और साथ ही साथ कोई वॉलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड्स भी साथ में है, जैसे कार्बन मोनोऑक्साइड, डाइऑक्साइड हैं पड़े हुए, तो इसके साथ वो धूप के यानी सनरेज के प्रेजेंस में ही रिएक्ट करके जो आसपास के ऑक्सीजनेटेड मटेरियल्स हैं या ऑक्सीजन है उसे बॉन्डिंग में बदल देता है, वो ओ थ्री में बदल जाते हैं, ओजोन में बदल जाते हैं, और वो ओजोन हमारे नाक के थ्रू हमारी बॉडी में जाता है, which is toxic for us. Okay, it is not healthy for us. So photochemical smoke generally आपको क्या याद रखना है, समर में होते हैं, ठीक है, और इसे पहली बार लॉस एंजलिस में देखा गया था। तो दिल्ली में फोटोकेमिकल स्मोक्स भी होते हैं और हम इसे सल्फर स्मोक को हम विंटर में भी देखते हैं, राइट। तो इन शॉर्ट वीडियो में हम लोगों ने बहुत बड़ी-बड़ी बातें सीखी। ट्राई कीजिए कि आप इनके बारे में और सवाल पूछ सकें कमेंट में, राइट। कोई चीज़ें अगर आपको समझ में ना आए तो वीडियो को रिपीट कीजिए, दोबारा समझिए। ऑलमोस्ट और सेक्शन हमने कवर करने की इसमें कोशिश की। Till then we will meet you with the next video guys. Thank you and again, uh, keep watching.